अभी आपकी जीके की क्लास हुई थी, वो कैसी रही है आपकी? कैसा एक्सपीरियंस था? सबको समझ आई है? किसी को कोई इशू तो नहीं उसमें? चलें, ये तो अच्छी बात है, शुक्र है। चलें, ठीक हो गया, सब सेटिस्फाइड है। अच्छा जी, अभी आपकी जो है इंग्लिश एसे की क्लास होगी। पीएमएस का कंपलसरी सब्जेक्ट है, ठीक है। और सर हमजा आपको ये सब्जेक्ट पढ़ाएंगे। और आप लोगों को कोई चीज़ अगर नहीं समझ में आती, कोई भी इशू होगा, आप सर से डिस्कस करेंगे क्लास में। बेहतर होगा अगर आप उसको साइड पे नोट कर लें और लास्ट में क्लास के पूछें ताकि बाकी बच्चे डिस्टर्ब ना हो। इस तरह से आप लोगों के जितने भी क्वेश्चंस होंगे वो आप जब आप लास्ट में करेंगे ना, तो बहुत सारे बच्चों के वो चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। अगर आप बीच में पूछेंगे तो बहुत सारे बच्चे डिस्टर्ब भी हो जाएंगे। तो इस चीज़ का आपने खुद से ख्याल रखना है। बाकी इंशाल्लाह नेक्स्ट जो है आपका कॉम्पोजिशन का जो लेक्चर है सर रिजवान राव के साथ भी होगा, ठीक है। उन्होंने ऑलरेडी भी एक वीडियो बनाकर शेयर की हुई है यूट्यूब पे। अगर आपको मज़ीद कोई डिटेल्स चाहिए होंगी सेशन को लेकर, क्योंकि देखें आपको आइडिया होगा इस चीज़ का कि इस टाइम पर इस तरह के टीचर्स के साथ, मतलब जो हमारी टीम है इतनी ज़बरदस्त किस्म की, इन टीचर्स के साथ कोई भी इतनी कम फीस के अंदर नहीं पढ़ा रहा है। अगर कोई बच्चा डेली डेली बेसिस पे जो है अ, दो लेक्चर्स होंगे, अगर कोई बच्चा फिर भी आकर कहता है कि मैम फीस कम कर दें, बहुत ज़्यादा है, देखें फीस हमारी सिर्फ दस हज़ार है, जिसमें आपके सिक्स कंपलसरी सब्जेक्ट्स पीएमएस के पढ़ाए जा रहे हैं, जिसमें ना सिर्फ आपकी लाइव क्लासेस हैं, लाइव क्लासेस के साथ साथ आपके मॉक टेस्ट और इवेल्युएशंस भी हैं। मुझे बता दो कोई एक ऐसी एकेडमी जो आपके डेली बेसिस पे मॉक टेस्ट और इवेल्युएशंस करवाए लाइव क्लासेस के साथ दस हज़ार के अंदर, और बीच में आपके पास टाउन ऑफिसर्स हों, असिस्टेंट डायरेक्टर हों, सीएसपी हों, कोई ऐसी एकेडमी बता दो। कोई भी नहीं करवा रही। अगर मैंने ये चीज़ आप लोगों के लिए मैनेज किया, अरेंज करवाई है किसी तरह से, तो वो आप लोग उसका फ़ायदा उठाओ, ना कि आप लोग उस पर आके मुझे कहो कि फ़ीस बहुत ज़्यादा है। फिर बंदा खुद ही बुरा लग रहा होता है कि शायद मैंने गलती कर दी, एक तो मैंने ऑलरेडी इतनी कम फ़ी रखी है, टीचर ठीक है, ऊपर से मैंने इस तरह के टीचर्स को रखा है कि जो बच्चे अगर इनसे सेपरेटली पढ़ते हैं, आप सर रिजवान राव से ज़रा सेपरेटली पढ़ो, वो पच्चीस हज़ार रुपये लेंगे आपसे एक बच्चे का, ठीक है। आप सर हमजा से पढ़ो, पाँच हज़ार लेंगे सिंपल सब्जेक्ट का, ऐसे का नहीं, ऐसे की तो उनकी आठ हज़ार की फ़ी है। इस तरह से डिफरेंट टीचर से अगर आप सर नबील से पढ़ोगे ना, वो आठ हज़ार रुपये बच्चे से ले रहे हैं जीके का, सिर्फ एक बच्चे का, ठीक है। तो अगर आप सेपरेटली इन टीचर्स के साथ पढ़ते हो ना, तो आपकी कहीं फी पचास हज़ार के करीब जाती है। <clears throat> लेकिन मैंने अगर दस हज़ार के अंदर आपको ये करवा दिया है, फिर भी आप लोगों को फ़ी ज़्यादा लग रही है, तो ये गलत बात है। दस हज़ार में ना सिर्फ लेक्चर्स हैं, मॉक टेस्ट और इवेलुएशंस भी हैं। अब इसमें फ़ायदा क्या है? फ़ायदा ये है कि देखो, एक एकेडमी से या कहीं से भी आप लोग लाइव क्लासेस लेते हो, ठीक है, आपने क्लास ली, उसके बाद आपने जो है उसके नोट्स बनाए, ठीक है, नोट्स बना लिए, लेक्चर ले लिया, उसको रट्टा लगा लिया। अब क्या किया, पेपर वाले दिन जाके आपने पेपर दे दिया। अब इस बच्चे का पेपर अच्छा होगा या फिर उस बच्चे का पेपर अच्छा होगा जो डेली बेसिस पे लेक्चर लेता है, नोट्स बनाता है, उसको नोट्स प्रोवाइड भी किए जाते हैं, ठीक है, फिर वो डेली बेसिस पे इवेलुएशंस करवाता है, अपनी मॉक टेस्ट देता है, वो डेली बेसिस पे प्रैक्टिस कर रहा होता है। वो बच्चा अच्छा स्कोर करेगा या वो बच्चा अच्छा स्कोर करेगा जिसने सिर्फ नोट्स बना के पेपर दिया है? जाहिर सी बात है जो बच्चा डेली प्रैक्टिस कर रहा है ना, उसके लिए जब पेपर वाले दिन वो पेपर देगा ना, हलवा होगा पेपर। ये डिफरेंस है, आप इस चीज़ को समझो, ठीक है। अगर ये चीज़ मैंने अरेंज करवाई है तो कुछ सोच समझ के, क्योंकि हमें रिजल्ट चाहिए स्टूडेंट्स का। अब इसमें क्या है कि सिर्फ हम <clears throat> compulsory subjects करवा रहे हैं बच्चों को, ऐसा नहीं है। जो ऑप्शनल सब्जेक्ट्स हैं आपके, उसमें भी प्रॉपर आप लोगों को गाइड किया जा रहा है कि आप लोगों को नोट्स प्रोवाइड किए जाएंगे। अगर आपको कोई मेरे पास मटेरियल पड़ा हुआ है या कोई टीचर अगर आपको गाइड कर सकते हैं उस सब्जेक्ट के हवाले से, तो वो भी आप लोगों को प्रॉपर किया जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपको, मैं तो श्योरिटी से कहती हूँ कि कोई एकेडमी इस टाइम पे नहीं करवा रही है, कोई भी नहीं करवा रहा। तीन महीनों की फीस दस हजार, जिसमें ये सब कुछ ऐड है, कोई भी इस टाइम पे सवाल ही पैदा नहीं होता करवा रहा है इस तरह के टीचर्स के साथ। तो इसको आप लोग देखो, अगर आप लोगों को समझ में आता है, अगर आप लोग सेटिस्फाइड हो टीचर्स के साथ तो ज्वाइन करो और शेयर भी करो ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है, ताकि बाकी बच्चे जो अफोर्ड नहीं कर सकते, मेन चीज़ तो यही है ना, जो अफोर्ड कर सकते हैं वो तो फिर डेढ़ डेढ़ लाख भी पे करेंगे, उनको तो कोई इशू नहीं है। बट फिर क्या होगा, वो सिर्फ लेक्चर्स लेंगे, नोट्स बनाएंगे और पेपर देकर आएंगे, फिर उनको मॉक टेस्ट के लिए जो है अलग से करना पड़ेगा सारा, जो कि अक्सर बच्चे ध्यान नहीं देते, वो कहते हैं जी हमने लेक्चर्स ले लिए, हम तो बस आ, बन गए, सब कुछ हमें आ गया, ठीक है। तो आप लोगों ने जो है प्रैक्टिस नहीं छोड़नी, जो रजिस्टर्ड बच्चे हैं डेली बेसिस पे आपने टेस्ट चेक करवाना है। जैसे अभी आपकी क्लासेस एंड हो जाएंगी सर हमजा की क्लास के बाद, तो आपका कल बारह बजे टेस्ट होगा, आपने रात को आठ बजे वाली क्लास से पहले पहले जो है अपना टेस्ट सबमिट करवाना है, जिसने चेक करवाना है, ठीक है, जो रजिस्टर्ड बच्चे हैं उनके लिए। बाकी यह है, इसको लाजमी शेयर करो आप लोग, सदका जारिया समझ के कि जो बच्चे नहीं अफोर्ड कर सकते ना। कल मुझे एक फीमेल की कॉल आई थी और वो रोने वाली हो रही थी, वो कहती हैं कि ना मैंने एक टीचर से कांटेक्ट किया और मैं हाउस वाइफ हूँ और मैं कर भी नहीं सकती अफोर्ड, और उन्होंने मुझे बोला कि ना <clears throat> मैं आपसे दस हज़ार लूँगा, तो कहती मैं इतना इतनी फ़ी अफोर्ड कर ही नहीं सकती एक सब्जेक्ट की।
जिसमें वो सिर्फ मुझे अ, मेरी इवेलुएशंस करेंगे और उनकी ये लास्ट अटेम्प्ट थी। और वो कहती मैं अफोर्ड नहीं कर सकती, तो मैंने मायूस हुई हुई थी, मैंने सब कुछ छोड़ दिया था कि शायद मेरी किस्मत में ही नहीं है पीएमएस करना या तैयारी करना, क्योंकि इवेलुएशन सबसे बड़ी चीज़ होती है। अगर आपको डेली बेसिस पे बताया जाए कि आपकी ये मिस्टेक्स हैं, आपने इसको ऐसे इम्प्रूव करना है, तभी जाके आप इम्प्रूव करते हो चीज़ों को, नहीं तो फिर आप जाते हो पेपर अटेम्प्ट करते हो, वहाँ पे फिर एग्जामिनर मिस्टेक्स निकालते हो और आप फेल हो जाते हो। ठीक है, तो इवेलुएशंस बहुत ज़रूरी हैं। तो वो फिर अ, काफ़ी हो रही थी, कहती मैंने आपका फिर ऐड देखा और मैंने अ, जो है ना शुक्र अदा किया अल्लाह ताला का, और मैंने फिर आपको कॉल की। अब वो फिर मैंने उनको कर लिया, वो भी ऐड हुई है हमारे साथ। बाकी ये है कि जो लोग मुस्तहिक है ना उनके साथ जब ये चीज़ शेयर होगी ना तो आपको भी दुआएं मिलेंगी। आप किसी के लिए ज़रिया बनोगे ना अ, कामयाबी का, या उसकी उसके लिए आसानी पैदा करोगे तो आसानी आपके लिए ऑटोमेटिकली पैदा होगी। ठीक है, बाकी आप लोगों का मैंने बहुत टाइम ले लिया है। सर हमजा आप काइंडली स्टार्ट करवा दें क्लास। सर आप क्लास में हैं? जी सर, मैंने आपको बना दिया, आप स्टार्ट करवा दें।
अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आप लोगों को मेरी आवाज़ आ रही है? ओके, ऑलराइट, ओके जी, थोड़ा सा मैं आपको अपना इंट्रोडक्शन दे देता हूँ पहले, उसके बाद फिर बात स्टार्ट करते हैं। This is Mohammad Hamza, currently serving as town officer in Sindh government, also CSS 21 essay qualifier. ठीक है जी, पिछले तकरीबन कोई तीन साढ़े तीन सालों से मैं एसे पढ़ा रहा हूँ और पीएमएस का एसे हो या सीएसएस का हो या किसी भी वन पेपर का आपका एसे हो, उसके बारे में बहुत ज़्यादा मिथ्स हमारे पास सराउंड करती हैं। तो कोशिश ये करेंगे कि आज पूरे एसे को देखते हैं, आप लोगों के जो सवालात हैं, ठीक है, हम उसके बारे में बात करेंगे। नहीं, मेरा सीएसएस क्लियर नहीं था, अनफॉर्चुनेटली एक आधा पेपर जो है वो फ्लंक हो गया था। ठीक है, जो जो आप लोगों के सवाल हो ना बेटा उसको लास्ट के लिए रखेंगे, और अभी हम जो है इसको स्टार्ट करने लगे हैं। जी जी miss, I have told them. All right जनाब, सबसे ज़्यादा मुश्किल अगर आप किसी स्टूडेंट से पूछेंगे कि पीएमएस और सीएसएस की जर्नी में उसको सबसे ज़्यादा मुश्किल क्या लगता है, तो बच्चों उसका एक ही जवाब होता है कि यार एस्से का पेपर, ठीक है, राइट, कि एस्से का जो पेपर है हमारा वो हमारा मुश्किल तरीन पेपर है। उसका रीज़न सिर्फ एक ही है बच्चों, उसका रीज़न ये है कि हम कभी भी एस्से जो है ना उसका सिलेबस नहीं देखते, हम उसके बारे में उसका कंटेंट रिव्यू नहीं करते। हम क्या करते हैं, हम यूट्यूब पे जाते हैं, दो चार क्वालिफायर को हमने देखा, उनके इंटरव्यूज सुने, टीचर्स ने बता दिया कि it's a difficult thing, crack नहीं कर सकते आप ऐसे को। तो मसला ये होता है कि हमने उनकी जो बातें सुनी है ना, हमने उसको अपनी रियलिटी बना ली है। जब आप किसी की सुनी सुनाई बात को अपनी रियलिटी बना लेते हो तो चीज़ आपको मुश्किल लगने लगती है। तो मेजोरिटी ऑफ द स्टूडेंट्स का यही मसला है कि उन्हें पता ही नहीं है कि एसे की डायमेंशंस क्या है, एसे को लेकर कैसे चलना होता है, और वो इतना डिफिकल्ट है नहीं जितना बना दिया गया है, ठीक है। तो हम ज़रा इसके ऊपर बात करते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि जो आपका पीएमएस का जो एसे है उसकी जो लिमिट है that is fifteen hundred to sixteen hundred words, ठीक है। इसमें और सीएसएस में फर्क सिर्फ इतना है कि सीएसएस का जो एसे है वो पच्चीस सौ से तीन हजार की तरफ जाता है और इसका जो एसे उसकी जो लेंथ है वो कम होती है, बस, और कोई ऐसा जितना कोई मेजर फर्क नहीं है। आपके पास जब पेपर आएगा उसमें आपके पास छह डिफरेंट टॉपिक्स होंगे, कभी छह होते हैं कभी आठ होंगे, लेकिन ऑन एन एवरेज छह टॉपिक्स होंगे आपके पास। इसकी कोई डायमेंशन नहीं होती, ठीक है, इसमें कोई आपके पास डायमेंशन अवेलेबल नहीं होगी। आपको डिफरेंट डिफरेंट डायमेंशंस को तैयार करना पड़ेगा, राइट। अभी मैं इसके पेपर देख रहा था, पास्ट पेपर लास्ट ईयर भी बच्चों को करवाए थे, तो हमने उसमें लिटरेरी भी डिस्कस किए थे, कोटेशन बेस्ड भी किए, उसमें हमने एनालिटिकल भी किए, उसमें हमने सोशल इश्यूज को भी डिस्कस किया, ठीक है। तो हमें ना सारी चीज़ों को लेकर चलना होता है। तो इसमें से मैं कुछ मिथ्स ब्रेक करता हूँ जो लोगों ने बनाई हुई है, ताकि आपका जो माइंड है ना वो रिलैक्स हो जाए। एक चीज़ होती है बेटा रीलर्न, ठीक है, एक होता है अनलर्न।
पहले हम क्या करेंगे, पहले हमारी जो मिथ्स बनी हुई है ना हम उसको हटाते हैं, ठीक है। जैसे आप लोगों ने सुना होगा मोस्ट ऑफ द टाइम, सबसे पहली चीज जी कि एसे के लिए एडवांस्ड वोकैबुलरी चाहिए, ठीक हो गया, ये हम सब ने सुना है, ओके। नंबर टू हमने ये सुना है कि इसकी ग्रामर एडवांस होनी चाहिए, मतलब कि एडवांस लेवल मुश्किल मुश्किल चीज़ें आपको आनी चाहिए। थर्ड जी बहुत ज़्यादा बुक्स रीडिंग रिक्वायर्ड है, ठीक है, बहुत ज़्यादा किताबें पढ़नी होंगी, बिल्कुल अरस्तु बनना है, प्लेटो आपने बनना है, एरिस्टोटल बनना है, पता नहीं क्या क्या मिथ्स हैं इसके। अच्छा जी, इसके बाद है कि जी फैक्ट्स एंड फिगर्स याद होने चाहिए आपको। फिर कुछ टीचर हजरात होते हैं जो कहते हैं कि जी हुक स्टेटमेंट होनी चाहिए, कोई कहता है कि जी फनल अप्रोच हो, कोई कहता है यहाँ से कर लो, कोई वहां से कर लो। ये सारी जो चीजें हैं ये गलत हैं बेटा, क्योंकि आप लोगों का डायरेक्ट अभी आपने स्टार्ट की अपनी जर्नी, ठीक है, ये जो सारी चीजें हैं ना ये सीएसएस में एग्जिस्ट नहीं करती। Now truth क्या है, मैंने भी पास किया, मेरे जैसे बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने एसे को पास किया और वो ये कहते हैं कि एसे जो है मुश्किल नहीं है, उसको मुश्किल बनाया गया है। नंबर वन, आपको आसान इजी वोकैब इस्तेमाल करनी होती है इसके अंदर, ठीक है। नंबर टू, ग्रामर का एडवांस होना जरूरी नहीं है बेटा, ग्रामर में है ही वही चार पांच चीजें गिनी चुनी, tenses, active passive, narration, parts of speech, translation, यही है आपकी ग्रामर, कोई नई चीज नहीं है। Yes it should be flawless, आपकी ग्रामेटिकल एरर एक भी नहीं होना चाहिए। नंबर थर्ड पे आगे कैसे बहुत ज्यादा किताबें पढ़नी होती हैं, नहीं, इसमें हम सिलेक्टेड रिसोर्सेज देखते हैं। आप लोगों के पास इतना वक्त होता ही नहीं है, जब आप सीएसएस पीएमएस की जर्नी में आते हो तो आपके पास टाइम ही नहीं होता कि हम किताबें पढ़ें, राइट। तो हम उसमें से एक दो सिलेक्टेड किताबें, उसमें से भी chapter, article, Jahangir world time के मैगजीन्स, वो सारा कुछ हमारा साथ रहेगा, तो इंशाल्लाह मैं आपको गाइड करता रहूंगा इसके अंदर। Number fourth sir, facts and figures. यार फैक्ट्स, फिगर्स, कोटेशन एक लिमिट होती है, it's not necessary. Facts and figures necessary नहीं है। अभी मैं आपको एक एग्जांपल से सारी चीजें प्रूव करूंगा तो आपको पता चलेगा कि ऐसे इतना मुश्किल कोई है नहीं, राइट। अच्छा जनाब, उसके बाद आप आगे चलें, आगे आप चलें तो हमारे पास लिखा हुआ है हुक स्टेटमेंट, ठीक है। हुक स्टेटमेंट आपकी क्या होती है?
ये जिनकी वीडियो खुली हुई काइंडली यार ये वीडियोस अपनी बंद कर दें। ओके, फिफ्थ पे लिखा हुआ है हुक स्टेटमेंट। वो कहते हैं कि ऐसे जब शुरू हो ना, तो ऐसे के शुरू में आपने कोई ऐसी बात करनी है कि एग्जामिनर जो है ना वो आप पे स्टक हो जाए, आपको पढ़े, अट्रैक्टिव वो चीज़ हो। ऐसा कुछ भी नहीं है, आपने सीधा सीधा उसको स्टार्ट कर देना है ऐसे को, तो नो हुक रिक्वायर्ड। ठीक है, ये तो वो चीज़ हो गई जो ब्लंटली मैंने आ-, आपको यहाँ बता दी कि यार ये चीज़ें हम फॉलो करेंगे, ये वाली चीज़ें हम फॉलो नहीं करने लगे। हम एक सादा सा स्ट्रक्चर सीखेंगे ऐसे का, उस पर इवैल्यूएशंस परफॉर्म होंगी और आपको पूरा पूरा ऐसे क्लासेस के एंड में लिखना आ जाएगा आसानी के साथ। ठीक हो गया। इसके साथ मैं आपको बता देता हूँ कि आपका नो गो एरिया क्या होगा। नो गो एरिया क्या होता है कि बहुत सारे बच्चे जो है एक जगह से पढ़ते हैं, लेकिन वो कोशिश ये करते हैं कि जी हम ये भी पकड़ लें, उसे भी पढ़ लें, ये भी कर लें। वो सारी चीज़ें आपने नहीं करनी। तो आपने जो एक चीज़ करनी है बेटा, जो मेरे टीचर्स ने भी बताया था कि आपने एक बंदे को फॉलो करना है बस, चाहे वो कोई भी हो। हम स्पेसिफिकली नहीं कह रहे कि जी ये मिस फाइजा की जो अकेडमी आपने सिर्फ इसी को फॉलो करना है, नहीं, आप कोई भी टीचर लें, बस उसको वन को फॉलो करें। Follow any one, because there are 101 ways to crack essay. 101 तरीके हैं मार्केट में। कोई कहेगा आउटलाइन लिखनी है, कोई कहेगा नहीं लिखनी, कोई कहेगा थीसिस देनी है, कोई कहेगा नहीं देनी, फनल देना है, नहीं फनल देना, ये सब आपको परेशान करने वाली चीजें। तो आपने बेटा एक को फॉलो करना है। नंबर 2, कभी भी रिकॉर्डेड कोर्स प्लस कोई भी किताब से तैयारी नहीं हो सकती, ये फैक्ट है। अनटिल और अनलेस आपके पास वो बंदा मौजूद हो जो आपको उसकी यूटिलाइजेशन सिखा दे। रिकॉर्डेड कोर्स तो बेटा यूट्यूब पे पड़ा हुआ है ऐसे का, आप किसी का भी उठा के शुरू हो जाओ, लेकिन आपको चेक कौन करेगा फिर? आप जो लिख रहे हैं जिसमें ग्रामेटिकल एरर्स आ रहे हैं हद से ज्यादा, वो चेक करने वाला बंदा नहीं है आपके पास। ठीक है, तो ये सारी आप गलतियां कर रहे होते हो। थर्ड है, इसमें ना बच्चे क्या करते हैं, लेंथ पूरी करने की तरफ जाते हैं, राइट। आप ऐसे लिख रहे हो, आपने कहा यार बड़ी मुश्किल से 1400 वर्ड हो गए, एग्जामिनर को इंप्रेस करने के लिए ना मैं इसमें कुछ इजाफा करके इसको 1700 तक ले जाता हूँ। ठीक हो गया। अब आप क्या करते हो, एक गलत काम जिसको कहते हैं रिपीटिशन ऑफ आइडियाज। एग्जाम में बैठे हुए 2 घंटे में ऐसे लिख रहे हो आप, आपके पास आइडियाज खत्म हो जाएंगे, एक टाइम आएगा आपको कोटेशन याद नहीं आएगी, तो ऑल इन ऑल आप फंस जाओगे, क्योंकि एग्जामिनर मना करता है रिपीटिशन ऑफ आइडियाज मत करना। तो अगर आप में से कोई सीरियस एस्पिरेंट है, I am sure बहुत सारे होंगे, उसने ये सारी चीजें सुनी हुई हैं, आज के बाद इसको भुला दो, ऐसा कुछ नहीं है। जितना इजी हो सके उस तरीके से पढ़ो। Easy vocabulary, flawless grammar, selected resources, no facts and figures, या लिमिटेड फैक्ट्स एंड फिगर्स कह लेंगे, हुक वगैरह कुछ नहीं चाहिए, जिसको फॉलो करो किसी एक को फॉलो करना, दैट्स इट। ये मेरी तरफ से आपको प्री रिक्विजिट होंगे इस कोर्स के, जो भी मैंने बताया। अगर किसी का कोई सवाल है तो अभी आप मुझे बता दें, ताकि फिर मैं इसका जो सेकंड पार्ट है फिर मैं उसको स्टार्ट करूं। जी अब आप चैट कर सकते हैं बिल्कुल। जी मैंने यहाँ पे चैट की सेटिंग्स को चेंज कर दिया। आप लोगों का अभी तक कोई सवाल है रिलेटेड टू ऐसे पूछते जाइए, मैं उसका जवाब देता रहूंगा एक एक करके। इररेलेवेंट चीज ना पूछिएगा तो बेहतर है। अच्छा जी, पहला सवाल आया सिलेक्टेड रिसोर्सेज मीन। ओके बेटा, सिलेक्टेड रिसोर्सेज का मतलब होता है कि बहुत सारे लोग आपको डॉन का कहते हैं, ठीक है, कि जी आपने डॉन जो है रेगुलर बेसिस के ऊपर पढ़ना है, लेकिन ऐसा नहीं है। आप डॉन पढ़ते हैं, it's wastage of time again. उसकी जगह मैं जहांगीर वर्ल्ड टाइम का मैगजीन रिकमेंड कर दूंगा, ठीक है। इसी तरीके से फिर सिलेक्टेड रिसोर्सेज में फ्यू बुक्स हैं, ठीक है, फ्यू बुक्स हैं उसके अंदर, तो मैं आपको बता दूंगा कि कौन कौन सी बुक्स हैं जो आपने परचेस करनी है, पीडीएफ ले लें, और प्लस उनके समरीज कहाँ से मिलेंगे। तो यहाँ पे हमें अपनी नॉलेज को शो नहीं करना होता, स्ट्रक्चर्ड नॉलेज को लेकर चलना होता हमें पीएमएस के अंदर, ठीक है। एक तो ये चीज हो गई, तो आई होप सो कि आपको पहले सवाल का जवाब मिल गया। नेक्स्ट है जी, आ, सना का क्वेश्चन है, एक सेकेंड, ये चैट ऊपर हो गई सारी, इनके शायद डोमिसाइल का कोई मसला आ रहा था, मैंने रीड किया था। सर मेरे डोमिसाइल का इशू है, मैंने भी अप्लाई किया पंजाब के डोमिसाइल के, तो पीएमएस दे सकती हूँ कि अगर आपको पंजाब डोमिसाइल बन जाता है तो आप अप्लाई कर दीजिएगा। C S S P M S ऐसे स्ट्रक्चर में डिफ-, उसका स्ट्रक्चर एक ही है बस। हाँ, उसके अंदर जो है डिफरेंट टाइप्स ऑफ एसेज आ जाते हैं बेटा, किसी में प्रूफ करना होता है, किसी में एलाबोरेट करना होता है, तो वो वक्त के साथ साथ आप बढ़ते जाओगे, आप खुद सीखते चलोगे, कोई परेशानी की इसमें बात नहीं है। Outline is very important Naseer, outline is important. आप पीएमएस का पेपर उठाइए, पास पेपर उठाएं और उसमें देखें वहां लिखा हुआ है out, make a brief outline. What is the meaning of brief? एक छोटी लिमिटेड क्रक्स आउटलाइन लाजमी है बेटा, आउटलाइन नेसेसरी है। और कोई? अच्छा जी sir, how will you evaluate our essays? ऐसे इवैल्यूएशन का जो लास्ट टाइम तक का क्राइटेरिया था वो ये है कि आप जो है हर क्लास लेंगे, हर क्लास के बाद एक होमवर्क मिलेगा आपको, आप उस पर लिखेंगे। मिस को आप मेरा ख्याल से कोई ड्राइव पे एक फोल्डर बनता है हमारा, उस पर आप अपलोड करेंगे और मैं जो है उसको वीकली जो है चेकिंग हो रही होगी और वो आपको अगेन मिल रहा होगा। लास्ट टाइम हमने एक एक्टिविटी ये की थी बेटा कि सैटरडे को हम एक क्लास रखते हैं, उसके अंदर ये होता है कि आपके लाइव इवैल्यूएशंस होती हैं उसके अंदर। तो I hope so कि वो वीडियोस भी शायद यूट्यूब पे होंगे, आप मुझसे मांग लेना तो आपको आइडिया हो जाएगा। मैंने अप्लाई किया हुआ है फॉर पीएमएस, देखें डोमिसाइल आ जाएगा तो फिर देखते हैं, बाकी तो मुझे नहीं इसका इतना कोई आइडिया ख़ास ही आपको ये लोग बता सकते हैं जिन्होंने अप्लाई किया है। Will you evaluate? Daily evaluation होंगी डेली, ठीक है। हमारे पास होमवर्क के हिसाब से होता है ना, या तो आप टीचर को व्हाट्सएप कर दोगे, वो सारे के सारे मुझे भेज देंगे, मैं डेली उसको इवेल्युएट करके आपको भेज दूंगा, या फिर एक हमारा सेशन सैटरडे वाला होता है, उसके अंदर हमारी आउटलाइंस होती हैं, तो भी ये स्टफ हमारा चलता रहता है, ठीक है। मैं आपको पूरा प्लान शेयर कर देंगे इवैल्यूएशंस का। हर क्लास के बाद होमवर्क लाजमी होता है। अगेन अभी किसी का कोई सवाल है तो पूछ लें, ताकि फिर मैं आपको एक डेमो ऐसे की तरफ लेकर चलता हूँ कि उसको बनाना कैसे होता है, उसमें पैराग्राफ कैसे लिखना होता है। फिफ्टीन हंड्रेड वर्ड्स एवरेज कितने पेजेस में आ जाते हैं? यार it's depend on your writing ना। देखें ये हर किसी का डिफरेंट होता है बेटा। आप एक पेज कंसिडर करें, अच्छा इसका जो पेज होता है ना वो थोड़ा रजिस्टर टाइप का होता है, ठीक है, मतलब लंबा पेज होता है। आप ऐसे में देखें कि आप एक लाइन ऑन एन एवरेज कितने वर्ड लिखते हैं। यूजुअली बेटा बच्चे सात वर्ड लिखते हैं जिनकी छोटी राइटिंग होती है ना। आप सात वर्ड है ना, आप नंबर ऑफ लाइंस को काउंट कर लें और कितने बन रहे उस हिसाब से हो जाएगा ये। लेकिन मेरा ख्याल से कम से कम दस से ग्यारह पेजेस तो मिनिमम मिनिमम आपके जाएंगे इसमें। सर ऐसे को सेल्फ स्टडी किया जा सकता है? अगेन यहाँ पे आपको दो स्कूल ऑफ थॉट मिलेंगे इसके अंदर। Self study in a sense कि आपको कंटेंट मिल जाएगा, बेटा जब खुद से घर में पढ़ोगे, जहांगीर वर्ल्ड टाइम पढ़ोगे, किताबें पढ़ोगे तो कंटेंट मिल जाएगा। मैकेनिज्म भी शायद तुम सीख जाओगे कि यार चलो मैंने यूट्यूब से दस वीडियोस देख ली, मुझे मैकेनिज्म भी आ गया। लेकिन उस कंटेंट को ऐसे में पिरोना कैसे, बात समझ रहे हो, लिखना कैसे कि फॉर एग्जांपल एक एक थॉट प्रोसेस है कि जी पाकिस्तान का लिटरेसी रेट जो है साठ परसेंट से थोड़ा सा ऊपर है, इसको दस डिफरेंट एसेज में कैसे लगाना है, इस आर्ग्यूमेंट को अच्छा कैसे प्रूव करना है और इसको बुरा कैसे प्रूव करना है। ये आर्ट होती है, बार बार प्रैक्टिस करके आती है। और सेल्फ स्टडी में इंसान चेकिंग नहीं करवाता है। अगर आप सेल्फ स्टडी कर रहे हैं और चेकिंग करवा रहे हैं तो अच्छा है, बट अगर खाली खाली खुद पढ़ रहे हैं और ये समझ रहे हैं कि जी मैं खाली पढ़ के कर सकता हूँ, तो ऐसा नहीं होता। इसमें आपकी ग्रामेटिकल एरर आती है। एग्जामिनर को अगर नजर आ गया कि इस बच्चे ने एन की जगह पे दा लगाया है और ए नहीं लगाया, तो वो पूरा ऐसे काट देगा आपका। ठीक है। अच्छा जनाब, उसके बाद क्या सवाल था ऐसे को आ, सर जी राइटिंग डिपेंड करती है क्लियर एंड नीट, नहीं क्लियर होनी चाहिए, मतलब रीडेबल राइटिंग होनी चाहिए बच्चे। इतना कोई आपको वो फैंसी राइटिंग वगैरह रिक्वायर्ड नहीं है, सीधा सीधा लिखो, रीडेबल हो बस, इतना ज़्यादा मुश्किल ना बनाओ सीएसएस को। Sir how we will understand the statement of essay and build a relative stance, अभी मैं बताता हूँ ना, उसी की तरफ आ रहे हैं इसमें नेक्स्ट वही है। ओके ठीक है, मेरा ख्याल से यहाँ पे सवालात खत्म हुए। अब हम सेशन के दूसरे पार्ट में चलते हैं जिसके अंदर हम एक टॉपिक लेंगे, उस टॉपिक को देखते हैं कि क्या है वो टॉपिक, हमसे क्या डिमांड कर रहा है और आउटलाइन कैसे बनती है, ठीक है, ताकि आप लोगों को एक जनरल आइडिया हो जाए। ओके जनाब, आपके पास एग्जाम में दो किस्म के टॉपिक आते हैं। One is open ended, right, one is close ended. अब ये ओपन एंडेड क्या है और क्लोज एंडेड क्या है? बच्चों अगर मेरे पास एक टॉपिक आया, ठीक है, एग्जाम में एक टॉपिक आता है मेरे पास, करप्शन इन पाकिस्तान, ठीक है, corruption in Pakistan, causes, impacts and remedies, ठीक है। इस टॉपिक को जब एग्जामिनर ने आपको दिया तो उसने सारी डायमेंशंस आपको बता दी हैं। अच्छा बेटा, मैं हमेशा बहुत बेसिक से पढ़ाता हूँ आपको, तो अब बच्चे कहेंगे सर ये डायमेंशन क्या होती है, तो मैं आपको समझाता हूँ। ये देखो, this is your main topic, ठीक है, ये आपका टॉपिक है करप्शन, सही है बेटा।
अब वो कह रहा है करप्शन को डिस्कस करो, कॉजेस बताओ इसकी, तो आप पहले नंबर पे इसकी कॉजेस तलाश करेंगे कि करप्शन की कॉजेस क्या हैं, सीधा सीधा कहीं और नहीं जाना। ठीक हो गया। नेक्स्ट लिखा हुआ है इम्पैक्ट्स। भाई इस करप्शन से इम्पैक्ट्स क्या क्या होते हैं, मुझे इसके ऊपर बात करनी है। ठीक है। उसके बाद है रेमेडीज। रेमेडीज का मतलब होता है उसको सही करना, किसी बीमारी को कम करना, ठीक करना, उसका वे फॉरवर्ड बेटा। ठीक है। तो मेरा ऐसे शुरू होगा करप्शन, मेन टॉपिक है, और कैसे जाएगा वो मुझे किसने बताया, एग्जामिनर ने बताया। एक इस तरह का ऐसे आएगा आपके पास, इसको मैं कहता हूं आपका close ended topic, because you know कि मुझे क्या बताना है, राइट। एक टॉपिक और देखते हैं, every solution brings a new problem, right. अब ये टॉपिक है आपके पास, every solution brings a new problem. Examiner यहां पे कहता है कि हर सोल्यूशन के साथ एक प्रॉब्लम आती है, राइट। हमने क्या पढ़ा है कि यार प्रॉब्लम होती है तो उसका सोल्यूशन आता है। तो देखो यहाँ एग्जामिनर क्या पूछ रहा है आपसे, बड़ा इंटरेस्टिंग है ये, यहाँ देखना, प्रॉब्लम होती है, ठीक है बेटा, उसको सॉल्व करते हैं तो उसका सोल्यूशन आता है। अब एग्जामिनर कहता है वो जो सोल्यूशन आता है ना, उससे एक नई प्रॉब्लम जनरेट हो जाती है, तो वो कहता है इस पे लिखो ऐसे। मैंने जो अपना 2021 का ऐसे जो क्लियर किया था, जो CSS 2021 का ऐसे था, उसका टॉपिक था human developments lead the societies, इसमें स्पेलिंग मिस्टेक देख लेना यार, बैकवर्ड, या ऐसे ही ऐसे टॉपिक था ये 2021 में मैंने अटेम्प्ट किया था। Now the main thing is examiner ने मुझसे पूछा कि ह्यूमन डेवलपमेंट जो जितनी भी हो रही हैं, जो भी आपकी टेक्नोलॉजी आ रही है, जो कुछ भी दुनिया में है, वो सोसाइटीज को आगे नहीं लेके जा रहा, बल्कि कहाँ लेके जा रहा है, पीछे लेकर जा रहा है। अब मैंने इस ऐसे में क्या किया जो शायद कोई आपको कभी रिकमेंड ही ना करे, मैंने इसको निगेट किया। बच्चों हमारे एक मशहूर चीज है कि जो एग्जामिनर ने कह दिया वो कह दिया, किसी बड़े बुजुर्ग ने कह दिया वो कह दिया। नो, आप उसको निगेट कर सकते हो on the basis of your knowledge. तो मैंने कहा कि human developments lead the societies forward. मैंने अपना स्टांस लिया और मैंने इस बात को प्रूफ किया and I got pass in CSS essay.
ठीक है। सो कमिंग बैक here कि यहाँ पे आप देखें कि एग्जामिनर ने आपको कोई डायमेंशन नहीं दी, you just have to prove your arguments कि जी every solution brings a new problem, या तो मैं इसके हक में होऊँगा या मैं इसके अगेंस्ट होऊँगा। अगर आप ये समझते हैं कि हर सोल्यूशन के साथ एक प्रॉब्लम आती है तो आपका स्टांस क्या होगा वो मैं आपको समझा देता हूँ। जो बच्चे कहते हैं ना सर थीसिस स्टेटमेंट नहीं समझ में आ रही, हवा बनाया हुआ है थीसिस को, एक एक महीना अकेडमीज लगा रही है, थीसिस नहीं समझ में आ रहा। Thesis is the crux of your essay, right? तो आपको कहा जाएगा जी every solution brings a new problem, तो आप यही कहेंगे yes there is no denying the fact that every solution brings a new problem. That's it. This is your thesis statement. ठीक हो गया, ये आपका थीसिस आ गया। ठीक है, आगे देखें जनाब, जब आप ऐसे लिखते हैं तो आपको आपका स्टांस पता चल गया कि जी मैंने इसको एग्री करना है, तो जी हमें पता चल गया ये हमारा थीसिस हो गया है, ये डन हो गया। अब ऐसे के अंदर क्या क्या कंपोनेंट्स होते हैं उसको डिस्कस कर लेते हैं। दैट्स इंट्रोडक्शन नंबर वन पे। फिर आप थीसिस स्टेटमेंट देते हैं बेटा, लाजमी दे दीजिएगा, अच्छा है। इस वाली जो हेडिंग में आप या तो उसका overview of the topic discuss करते हैं, या आप डिस्कस करेंगे जी उसका करंट एनालिसिस किसी भी बात का, टॉपिक पे डिपेंड करता है, कोई हिस्ट्री हो सकती है, ठीक है, ये तीन चीजें ही होती है उमूमन, या कोई टाइप्स हो सकती है, ठीक है, टाइप, डेफिनेशन वगैरह कोई यहाँ पे आप डालते हो। इसके फौरन बाद आप टॉपिक को हिट करोगे, फौरन टॉपिक हिट, मेन टॉपिक जो भी पूछा है उसने, एक्स वाई जी जो भी, उसके बाद या तो उसके कॉजेस स्लैश इम्पैक्ट्स आते हैं, राइट, उसके बाद रिकमेंडेशंस आएँगी। अगर कोई केस स्टडी याद है तो बेटा केस स्टडी डाल देना, उसको कंक्लूड कर देना। फिर ये एक ऐसे का नॉर्मल स्ट्रक्चर है जो मैं भी फॉलो करता हूं और तमाम दुनिया भी यही फॉलो कर रही है, सही है। There are one zero one ways to pass an essay. उस एक सौ एक में से एक तरीका ये है, और अब तुम्हें यूट्यूब पे जाओगे तो तुम्हें सौ मजीद तरीके मिल जाएँगे। जिसने जिस तरीके से एसे को पास किया है वो यही समझता है कि मेरा तरीका ठीक है, ठीक है। सो, मेरे पास जब मैंने पास किया, मेरे जिन टीचर ने पढ़ाया मुझे ऐसे पढ़ाया गया, मैंने ऐसे पढ़ा, मैंने पास कर लिया उसको। और मैं जब से बच्चों को पढ़ा रहा हूं मैं इसी तरीके से पढ़ा रहा हूं।
ठीक, तो आपने इंट्रो देना है, थीसिस है, overview, main topic, causes, impacts, case study, आगे कंक्लूड कर देना अपने ऐसे को लाके। तो इस ऐसे को कैसे बनाएंगे, आए ज़रा मैं आपको एक झलक इसकी बताता हूँ। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, मिस तो खैर रिकॉर्ड कर ही रही है इसको। तो topic is every solution brings a new problem, essay by Mohammad Hamza, town officer Sindh. ठीक हो गया। अच्छा, अब हम इसको स्टार्ट करने लगे। सबसे पहले आप हेडिंग डालेंगे इंट्रोडक्शन की। इंट्रोडक्शन के बाद थीसिस आ जाएगा आपका। थीसिस में आप क्या बताते हैं बेटा, थीसिस के अंदर आप लिखेंगे there is no denying the fact that every solution brings a new problem. बस बेटा ये थीसिस हो गया आपका, खत्म। आगे बढ़िए। अब अब आप ये बता सकते हैं कि what is the meaning of this, meaning of this essay. ठीक हो गया, आपने बताना है कि जी इसका मतलब क्या है, और फौरन से आ जाएंगे कि facts proving that every solution brings a new problem. ठीक है, वो कितने होने चाहिए, ये आपके पास छह से सात होने चाहिए, बस छह से सात पॉइंट देने हैं आपने। उसके बाद आपने क्या करना है, मर्जी है आपकी, अगर आपको कोई इसका एंटी पॉइंट मिलता है तो एंटी पॉइंट दे दें आप दो से तीन, नहीं दे रहे तो इसके अंदर आप रिकमेंडेशंस देके इसको ऐड कर एंड कर देंगे, यानी कंक्लूड कर देंगे। सही है बेटा, इसका इस तरीके का एक स्ट्रक्चर फॉलो किया जाएगा और ये आसान होता है काफी। ठीक है, नाउ अगेन मैं इसको ओपन करता हूँ दोबारा से चैट को। मुझे पता है काफ़ी ज़्यादा लोगों के सवालात होंगे, अब आप मुझे टेक्स्ट कर सकते हैं, एक एक करके करें ताकि फिर मैं इसको जवाब दे सकूँ इनका। You can also give feedback.
जी हाँ, आपकी दोनों।
Thank you doctor Ishfaq.
अच्छा जी, एक सवाल पूछा मैं कितनी, how many classes you taught us. यार ये तो चलता रहेगा जब तक आपका सेशन एंड नहीं होता। इसमें मैंने मिस को बताया हुआ है कितनी क्लासेस होंगी। अच्छा जी, यहाँ पे सवालात हमारे पास आ रहे हैं। ओके जी, क्लासेस का यार ये आप टीचर से पूछ लीजिएगा कितनी उन्होंने सेट की। इंट्रोडक्शन कैसे लिखना है, इंट्रोडक्शन को आपने स्टार्ट में जनरली लेकर चलना होता है, दो से तीन लाइनें रिलेटेड टू टॉपिक, कोटेशन हो सकती है कोई, उसके अंदर आप सवाल उठा सकते हैं। ये तो आर्ट ऑफ राइटिंग है बेटा, मतलब कोई भी आपको ये नहीं बता सकता कि इंट्रोडक्शन को ऐसे लिखना, नो, टॉपिक वाइज आप लेकर चलते हो उसके हिसाब से चलेगा ये। और ये वही लिख सकता है जिसकी कमांड हो लिखने के ऊपर। अगर आप समझते हैं कि दो चार चीजें याद करके आप जाके लिख लोगे तो ये wastage of time and wastage of money होगा, ठीक है। तो ये सीखने वाली चीज होगी। एंटी पॉइंट मीन, अच्छा सवाल किया आपने। देखें, आपने एक थीसिस लिया ना, ये आपका थीसिस है, इसके निगेट में यानी इसके अगेंस्ट कोई बात पाई जाती है या नहीं पाई जाती, वो आपके पास एंटी थीसिस कहलाता है। तो ये ऑप्शनल होता है। अगर इसके खिलाफ अगर आपने अपने ऐसे में प्रूफ कर दिया है कि हर सोल्यूशन के साथ प्रॉब्लम आती है, that's it, okay, no need to put anti points here. आप इसको हटा दें इस पॉइंट को, आप सिंपली छह से सात यहाँ पे पॉइंट्स देंगे, उसके बाद रिकमेंडेशंस दे देंगे चार से पांच, सात चार ग्यारह, सौ सौ की आप हेडिंग डालेंगे, ग्यारह सौ वर्ड ये हो गए, थोड़े थोड़े वर्ड यहाँ से मिलाएं, चौदह सौ से पंद्रह सौ वर्ड का आराम से ऐसे आपका कंप्लीट हो गया, ठीक है। तो रिलैक्स करें, इजी होता है यार ये, इतना कोई डिफिकल्ट मामला नहीं। सर जी ऐसे में पेजेस पेजेस का तो मामला ही नहीं है बेटा इसमें, ये कोई F S C F S C matric F A का कोई एग्जाम नहीं है ये। इसमें अगर आप थोड़ा भी लिखेंगे, रेलिवेंट लिखेंगे तो पास कर जाएंगे। पच्चीस पेजेस की बुक होती है। Thesis statement is compulsory, without thesis तो हो ही नहीं सकता। आया सवाल है सर, थीसिस स्टेटमेंट आउटलाइन में लिखनी है या आफ्टर आउट? जब आप आउटलाइन बना रहे हैं तो आप चाहें तो आप थीसिस ना दें वहां पे, ठीक है, इट्स नॉट नेसेसरी, आपकी मर्जी है। अगर आप फीजिबल हैं तो दे दें, नहीं फीजिबल आपको लगता है कि यार पकड़े जाएंगे और गलत हो जाएगा तो ना दें।
ओके जी, उसके बाद है sir recommendation and case study means. Recommendation मतलब वे फॉरवर्ड, जो मैंने करप्शन का आपको बताया था, तो करप्शन का वे फॉरवर्ड जो होगा वो क्या कहलाएगा? करप्शन की रिकमेंडेशंस, ठीक है, कि कैसे ख़त्म होंगी, कैसे मुल्क बेहतर हो सकता है, इसे वे फॉरवर्ड कहते हैं। केस स्टडी क्या होती है? केस स्टडी बेटा, जैसे किसी मुल्क ने, किसी मुल्क ने वो चीज़ अपने मुल्क में लाई हो, ख़त्म की हो, या उसको अच्छे से टैकल किया हो। जैसे हम सबको पता है हिरोशिमा नागासाकी, ठीक है, ये जो जापान के दो सिटीज थे उसके ऊपर जो यूएसए ने बॉम्बिंग की थी उसको तबाह बर्बाद कर दिया था। अब उन्होंने उसको अगेन डेवलप कर लिया है और तरक्की वाले ममालिक में वो दोबारा से शामिल हो गया। तो this is a case study. तो हम क्या करेंगे, इनकी स्टोरीज को कोट करते हैं, again relevant to our subject, relevant to our topic. This is called case study. For improving essay content, what is recommended the most? Essay are coming on recent coming on AI. How much content one have to prepare at least? No, you don't have to prepare in, on any specific dimension. Go for topic means AI, right? Artificial intelligence, अब जितना AI है उसको कवर करते चलो। कैसे कवर करोगे? आप देखें कि AI politics, social, economic, religion, global warming, किधर किधर एआई का काम हो रहा है। तो एआई को जब तुम 360 तैयार कर लोगे तुम्हें कोई स्पेसिफिक डायमेंशन में जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और इसका बेस्ट जो है वो chat GPT, article, Jahangir world time best है, इसके लिए आप उनको यूज कर सकते हो। Will you share a sample essay? बिल्कुल क्लासेस स्टार्ट होंगी ना तो मैं स्टार्ट कर दूंगा। थीसिस स्टेटमेंट इंपॉर्टेंट है लिखना, ये स्किप कर सकते हैं। आउटलाइन में स्किप करेंगे, आप इंट्रोडक्शन में लिखेंगे। किस टाइप का ऐसे पेपर में सिलेक्ट करना चाहिए जिसका मतलब समझ में आ जाए? ये बड़ा अच्छा सवाल आपने पूछा है, इसको मैं एलाबोरेट कर देता हूँ। जिसका मतलब समझ में उसका, इसका क्या मतलब है? पॉपुलेशन एक्सप्लोजन इन पाकिस्तान, बेटा एक ये है, और दूसरा आपके पास है education is formation not information. अब ये दो टॉपिक्स मैंने आपके सामने लिखे हैं। अब बच्चे क्या करते हैं, मेजॉरिटी एजुकेशन को तैयार करके जाते हैं। वो एग्जाम में जाएंगे, देखेंगे एजुकेशन लिखा है, अरे वाह यार मैं तो पास हो जाऊंगा, एजुकेशन मुझे आता है। लेकिन उन्हें नहीं पता कि एग्जामिनर ने इस टॉपिक, तो अगर आपको पहले वाले का मतलब समझ में आ रहा है population explosion in Pakistan, well and good, आप इसको अटेम्प्ट कीजिए। दूसरा वाला समझ में आ रहा है आप उसको अटेम्प्ट कीजिए। तो जो समझ में आया आपको उसको अटेम्प्ट करना चाहिए।
पेपर में बिल्कुल बिल्कुल मेरे पास मौजूद है, मैं देख लीजिएगा, मैंने अपने दौर में जो इवैल्यूएशंस करवाई हुई है ना, उसी में से मैं एक ऐसे भेज देता हूँ। ओपन एंड इंटरनेशनल लेवल तक एनालिसिस होते हैं जस्ट पाकिस्तान तक नहीं, आप कहीं पे भी जा सकते हो हया। आपके पास जो टॉपिक है आप उसको आठ नौ डायमेंशन में घुमाइए। हमारा जो सेकंड लेक्चर होगा अभी होगा, उसके बाद सेकंड, उसके अंदर हम कहाँ लेते हैं, तो मैं आप लोगों को ब्रेन स्टॉर्मिंग समझा दूं। मैं तो किसी भी टॉपिक ताकि आप जो आप एक घंटा लगा रहे हो आपको बेनिफिट हो जाए मेरी इस क्लास से। बहुत सारे स्टूडेंट्स का मई में होंगे बेटा, बहुत सारे स्टूडेंट्स का एक मसला ये आता है कि सर हम टॉपिक के बारे में जब सोचते हैं तो हमारे पास लिमिटेड डायमेंशन आती हैं, ठीक है। अच्छा मुझे ये बताइए ग्लोबल,
एक सेकंड आप लोग वेट करें, मैं देखती हूँ।
जी बच्चों मेरी आवाज़ आ रही है आप लोगों को?
ओके, आ, जी इसके अंदर मैं आपसे बात कर रहा था कि हम एक टॉपिक ग्लोबल वार्मिंग को लेंगे और हम देखेंगे कि ग्लोबल वार्मिंग जो है, अच्छा अभी मुझे बताइएगा, ठीक हो जाएगा ये, कि ग्लोबल वार्मिंग को हम कैसे लेके सॉल्व कर सकते हैं। Thesis means our stance, yes, thesis statement means कि आपका क्या स्टांस है उस टॉपिक के ऊपर, ठीक है। ओके जनाब, यहाँ पे हम देखेंगे कि जब हम ग्लोबल वार्मिंग की बात करते हैं तो ग्लोबल वार्मिंग के अंदर यहाँ पे देखते हैं कि ग्लोबल वार्मिंग के अंदर हमारे पास कौन-कौन सी डायमेंशंस आ सकती हैं, ठीक है। सबसे पहले तो हम ये देखेंगे कि हम इसको किधर किधर कनेक्ट करवा सकते हैं। सबसे पहले हमेशा हमने उसको कनेक्ट करवाना होता है, जब भी आप कोई चीज़ शुरू करेंगे तो आप उसको कनेक्ट करवाएंगे किससे? पॉलिटिकल, ठीक है, फिर उसको इकोनॉमी से कनेक्ट करवाएंगे, फिर सोशल से करवाएंगे, रिलीजन से करवाएंगे। हमारे पास सात से आठ डायमेंशंस बेटा ऐसे ही मौजूद होती हैं। अब आप खुद से सोचें कि ग्लोबल वार्मिंग का पॉलिटिक्स से कोई ताल्लुक है? क्या ग्लोबल वार्मिंग का पॉलिटिक्स से कोई मसला होता है? उसके बाद आप सोचें कि यार इकोनॉमी पे क्या मामला आता है, कोई भी टॉपिक है वो इकोनॉमी कैसे हिट होती है। उसके बाद आप सोचें जी सोशली क्या क्या प्रॉब्लम्स हमारे पास मौजूद हैं। उसके बाद आप जाएं रिलीजन का कोई किरदार है इसमें या नहीं है, ठीक है। उसके बाद जरा देखें कि क्लाइमेट से तो लिंक नहीं है ये। तो बेटा ऐसे आप ब्रेन स्टॉर्मिंग करते हैं, सही है। और फिर यहाँ पे जो गेम होता है, बहुत सारे बच्चे कहेंगे यार आप तो बहुत आसान कर रहे हैं, इजी कर रहे हैं, तो स्टूडेंट फेल क्यों होता है ऐसे के अंदर? तो अब जरा देखिएगा नहीं, अब सिर्फ मेरी बात सुनिएगा क्योंकि बस इसको अब मैं एंड करने लगा हूँ। ऐसे का जो फेलियर है इसमें दो चीजें जो है वो मेन है। एक ग्रामर, स्टूडेंट्स को लिखना आता ही नहीं है। अभी मैं किसी को कह दूं कि यार मुझे एक पैराग्राफ लिख के दे दो, एक पैराग्राफ में कम से कम दो से तीन मिस्टेक्स ऑन एन एवरेज बच्चा करेगा। प्रीपोजिशन की होगी, स्पेलिंग एरर होते हैं, सेंटेंस बनाने नहीं आते। तो हमारा जो एग्जामिनर बैठा है, he is bound to fail you.
बीस सीटें हैं, दस हजार कैंडिडेट है, तो क्या करेगा वो? फेल करेगा ना। वहां कोई आपका सगे वाला नहीं बैठा हुआ जो आपको पास करने के लिए बैठा है, एक एक गलती पे फेल करेंगे। So number one is grammatical error, और जिनकी फ्लॉलेस ग्रामर होगी वो आगे जाएंगे। तो सेकंड नंबर पे आता है कंटेंट। हमारे बच्चों के पास कंटेंट की कमी है क्योंकि रीडिंग छोड़ दी है। तो जब आप रीडिंग करेंगे, कंटेंट मिलेगा, ग्रामर अच्छी होगी, तभी आप एक अच्छा आर्ग्यूमेंट बिल्ड कर सकते हैं। तो अगर आज से आप अपनी जर्नी शुरू करने जा रहे हो, सिर्फ दो चीजों को माइंड में रखना, ग्रामर फ्लॉलेस होनी चाहिए, ग्रामर में मसला नहीं होना चाहिए, और नंबर टू आपके पास अच्छा कंटेंट होना चाहिए। ये दोनों चीजें मिक्स कर लोगे, ऐसे आपका कभी भी फेल नहीं होगा, right. This was all from my side. और अब अगर किसी का कोई सवाल है तो पूछ लें, बाकी फिर मिस जो है वो उसको देख लेंगी कब इसको एंड करना है। किसी का भी सवाल है पूछ लें वो। सोनिया क्या सवाल है? P M S L I नहीं समझा मैं आपका सवाल। अच्छा जी, अब ये आप लोगों के जो सवाल हैं, सर कंटेंट इंप्रूव करने के लिए क्या रीड करें? कंटेंट इंप्रूव करने के लिए डिपेंड करता है कि आपने अपना जो फोर इयर्स है उसमें कितनी किताबें पढ़ी हैं। मैं बता देता हूँ, आप लोगों के सवाल ज़्यादा आ रहे हैं, एक एक करके बताता हूँ आपको। एक सेकेंड, इसका जवाब देते। सबसे पहले हमारे पास किसका सवाल आया था? हाँ, वीवो वी टू ट्रिपल वन, नाम नहीं लिखा हुआ अपना। कंटेंट इंप्रूव करने के लिए देखो, अगर तो तुमने अपने चार सालों में, चार सालों में अगर तुमने किताबें रीड की हैं तो किताबें रीड करना, अगर नहीं रीड की तो बेटा इस तरफ नहीं आना, अब बुक रीड करना मुश्किल होगा तुम्हारे लिए, ठीक है। अब तुम सिर्फ इसमें ये कोशिश कर सकते हो या कर सकती हो, जो भी हो, उसमें ये हो सकता है कि आप उसका एक शॉर्टकट तलाश करें, जैसे मैगजीन्स हैं, ठीक है बेटा, जहांगीर वर्ल्ड टाइम का है, नियर पियर का है, सही हो गया, ये है एच एस एम ग्लोबल आता है, ये तीन मैगजीन्स हैं आपके पास जिसको आप रीड करके अपनी ग्रामर अच्छी कर सकते हो, अपना कंटेंट बना सकते हो, और इसमें ना टॉपिक वाइज चीजें होती हैं। नाउ अब आपको बहुत सारे लोग मिलेंगे, वो बोलेंगे यार वो मलीहा लोधी की बुक है बियॉन्ड द क्राइसिस स्टेट, ये पढ़ लो, कोई कहेगा ये कर लो।
मशवरे बहुत मिलेंगे आपको, बट ये है कि जी टू द पॉइंट अगर कंटेंट आपने करना है तो मैगजीन्स पढ़ लीजिए और डेली बेसिस पे लिखें। Kindly recommend book for grammar. Grammar के लिए मैं कोई भी बुक बता दूंगा, बट अगेन ग्रामर तब तक नहीं आएगी जब तक प्रैक्टिस नहीं करोगे, तो कोई भी बुक ले लो बेटा जो अवेलेबल है घर में। अरूज कह रही है व्हाट इज स्टांस। स्टांस होता है कि जी मैं इसके बारे में क्या सोचता हूँ। जैसे मिसाल के तौर पे social media, social media a blessing और अ कर्स, ठीक है, ब्लेसिंग और अ कर्स, ठीक है। अब अगर आप इस चीज की तरफ जा रहे हो कि सोशल मीडिया एक ब्लेसिंग है या एक कर्स है, तो आपने अगर ब्लेसिंग लिया तो दिस इज योर स्टांस, ठीक है, या कर्स लिया तो ये आपका स्टांस है कि जी मैंने ये बात सोची, मुझे ये प्रूफ करनी है, तो जो आपको प्रूफ करना है वो आपका स्टांस होगा, ठीक है। अ, सर पीएमएस की प्रिपरेशन जी जी इसी से करें बेटा, इसी से सीएसएस की भी होगी, इसी से वन पेपर की भी होती है, जर्नी एक ही होती है आपकी, यही सारी चीजें जो आप पढ़ रहे हो यही आपका जो है सब आगे काम आता है। Any recommendations for essay book? No हया, किताब मैं रिकमेंड नहीं करता। किताब के अंदर स्पेसिफिक स्टाइल फॉलो हुआ हुआ होता है और सारा जो डेटा होता है ना वो कॉपी पेस्ट होता है, तो मैं कोई किताब रिकमेंड नहीं करता ऐसे के लिए। ये खुद ही ये प्रैक्टिस से आने वाली चीज़ है बेटा, हर चीज़ किताब से नहीं आती है। अगर मैं आपको बोल दूं कि जी मैं स्विमिंग के लिए आपको किताब दे देता हूँ और उसके बाद फिर आपको छलांग लगवा दी समुंदर के अंदर, फिर क्या होगा? वो बुक आपको नहीं बचाएगी। अगर आपने बैक एंड पे प्रैक्टिस की हुई होगी तब आपको बचत होगी, वरना तो कुछ नहीं होना फिर, ठीक है। तो मैं पर्सनली कोई किताब रिकमेंड नहीं करूंगा ऐसे के लिए। अच्छा जी, और कितने हैं हमारे पास सवाल? स्टांस को इम्प्रूव करना ऐसे बनता है, स्टांस को प्रूव करना, इसका नाम ऐसे होता है। जेंडर इक्वालिटी अ मिथ, ऐसे को कैसे सॉल्व करना हो, अगेन आपने इसके ऊपर स्टांस लेना है कि आया ये मिथ है या नहीं है, खत्म, और इसको प्रूफ कर दें अपने आर्ग्यूमेंट के साथ। शहाब आलम कहते हैं ग्रामर को कैसे फ्लॉलेस करें, डेली बेस पे राइटिंग करें, रोजाना लिखिए, रोजाना चेक करवाएं, और अपने आप को ना, अगर आप जॉब कर रहे हैं तो भी रोजाना दो घंटे इंग्लिश को टाइम दें। और ये डिपेंड करता है कि आप किससे पढ़ रहे हो और क्या पढ़ रहे हो। अगर आपको सही मेंटोर बेटा अगर आपको एक बार मिल जाता है ना लाइफ में, कोई भी हो, और वो आपको सही तरीके से बता देते हैं कि आपकी ये ये कमियां हैं, यहाँ यहाँ आपके फ्लॉज हैं, इसको सही कर लीजिए, आप बेस्ट, आपको पता चल जाएगा मेरी गलतियां क्या हैं। हमारे साथ मसला ये है, हमें हमारी गलतियां ही नहीं पता होती तो हम अपने आप को इम्प्रूव क्या करेंगे।
Sir basic grammar is enough. Basic grammar में अगर आपको एक जुमला बनाना आता है, टेंसेस लिखने आते हैं, आपको पता है कौन सी प्रीपोजिशन कहाँ लगेगी, आपको इस बात का पता है कि हैज हैव हैड किधर इस्तेमाल करना है, you are good to go for PMS. No need to go for details. You can search me, मैं इतना ही कह सकता हूँ। आपके पास मिस का नंबर मौजूद है फॉर रजिस्ट्रेशन, आप इनको कांटेक्ट कर सकते हैं। ऐसे की प्रैक्टिस कब स्टार्ट करनी चाहिए, ऑप्शनल कवर करके या पहले? सबसे पहले यही करना है आपने। आपको पहले क्या करना है, आपको ऐसे करना है पूरा इंग्लिश का ऐसे, इंग्लिश का प्रेसी ये पूरा करो, ऐसे तुम्हारा पास होगा, इसके चांसेस कम है। बाकी ऑप्शनल तो यार तुम निकाल ही लेते हो किसी भी तरीके से, किसी भी क्वालिफायर की या नॉन क्वालिफायर की डीएमसी देखना, तुम्हें फेलियर ज्यादातर ऐसे के अंदर मिलेगा। ऑप्शंस तो क्लियर हो ही जाते हैं पढ़ के, इधर उधर की उसमें लिख दोगे तो भी क्लियर हो जाएगा, ऐसे क्लियर नहीं होगा। हमेशा ऐसे को पहले करना, ठीक है। और कोई बच्चा अगर किसी का कोई सवाल है तो पूछ ले मुझसे। मिस अपना बार बार नंबर इसके अंदर डाल रही हैं, तो आप लोग बेटर है कि मिस से कांटेक्ट कर लें। जी अगर कोई सवाल है तो पूछ लें, फिर मैं इसको एंड करूं। सर जी डाउनलोडिंग ये मेरे पास नहीं, मिस यूट्यूब वगैरह पे कर देगी। शहाब आलम कहते हैं क्रक्स मीन, क्रक्स मीन होता है बैकबोन, जैसे कहते हैं ना summary, central idea, that is called crux, to the point. Sir share a topic for practice. नहीं, it's too early for practice बेटा, अभी तो आपको पता ही नहीं है कि ऐसे है क्या। अभी तो मैं जब क्लासेस शुरू होंगी तो ले के चलता रहूंगा, बताऊंगा ऐसे ये है, पहला स्टेज ये है, दूसरा ये है। ऐसे अचानक से ना किसी को भी हम कोई चीज़ नहीं दे सकते यहाँ पे। Thank you. जिनको प्रैक्टिस करनी है पास पेपर उठाइए, 2021 22 23 कोई भी ऐसे उठाएं, लिखना शुरू हो जाए। बस ये कि चेक जरूर करवा लीजिएगा। जी मुझे नहीं आइडिया सेशन फीस वगैरह सारा कुछ मिस से आप डिस्कस करें, मैं तो पढ़ाऊंगा सिर्फ। यस यस बिल्कुल बिल्कुल, आपके ऐसे मैं ही एवेल्यूएट करूंगा सारे के सारे, जितने भी इवैल्यूएशंस होंगे ना वो मैं ही करूंगा।
डेली बेस पे लिखोगे डेली हो जाएंगी, वीकली करोगे वीकली हो जाएंगी। हमारा ना एक फोल्डर बनता है ड्राइव पे, ठीक है, तमाम बच्चे उसमें अपना ऐसे अपलोड कर देते हैं, तो जैसे जैसे अपलोड हो रहा होता है मैं साथ साथ चेक कर देता हूँ। टेस्ट का भी मिस बताएंगे आपको, मैं मिस फायजा को कह देता हूँ।
जी जी, मैंने ना आपको।
Start with writing outline, no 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 Fatima, ऐसा नहीं है। फातिमा इस तरीके का नहीं होता हमारे पास। आपको पता ही नहीं अभी कि आउटलाइन होती क्या है। फर्स्ट आप अंडरस्टैंड करोगे कि एसे क्या होता है, उसकी डीकंस्ट्रक्शन होती है, फिर मेन हेडर्स होते हैं, ब्रेन स्टॉर्मिंग होती है, आउटलाइन तो कोई तीसरे चौथे नंबर पे आती है।
जी जी, आप लोग जो है ना मुझे व्हाट्सएप कर दें अगर किसी को रिकॉर्डिंग चाहिए या कुछ मिस हो गया है या किसी ने रजिस्ट्रेशन करवानी है तो।
हम्म।
कल की क्लास जो है वो रजिस्टर्ड बच्चों के साथ ही होगी जो ऑलरेडी रजिस्टर्ड है सेशन के अंदर। ठीक है, और थ्री मंथ्स का इसका ड्यूरेशन है। पीएमएस के सिक्स कंपलसरी सब्जेक्ट्स हैं। डेली बेसिस पे लाइव क्लासेस हैं, इसी तरह से डेली बेसिस पे मॉक टेस्ट है, इवेलुएशन है। और कंप्लीट सेशन की फ़ी जो है वो टेन थाउजेंड है। तो आप ये फ़ीस सबमिट करवा के स्क्रीनशॉट भेजेंगे, मैं आपको ऐड कर दूंगी बच्चों के साथ बाकी जो रजिस्टर्ड है। रिकॉर्डिंग भी आपको प्रोवाइड की जाएंगी डेली बेसिस पे। नंबर मैं यहाँ शेयर कर रही हूँ, अगर किसी का कोई भी सवाल है या कुछ भी है। नहीं मुबास, कल की क्लास रजिस्टर्ड बच्चों के साथ होगी। तो ये सारा जो है इसकी डिटेल्स थी, आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। ओके जी, अपना ख्याल रखें, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।